कैसे हैं आप लोग? मैं Naseem Ansari Sir आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूं और आप लोग का भविष्य उज्जवल हो उसके लिए कामना करता हूं, ठीक है। आपका ब्राइट फ्यूचर के लिए कामना करता हूं। स्टूडेंट्स, आपने जो सपना देखा था कि B.Ed करना है तो आपका सपना जरूर पूरा होगा, ठीक है। जब आदमी मेहनत और लगन करता है और जिस चीज़ के लिए लगता है तो कभी भी उसमें उसको नाकामी हासिल नहीं होती है, ठीक है। देखिए, हम लोग वेट कर रहे थे बेसब्री से जिस चीज़ का, तो आज देखिए आप लोग देख सकते हैं न्यूज़पेपर में आया है, क्या लिखा है कि रांची विश्वविद्यालय को काउंसलिंग का जिम्मा है। आगे पढ़ते हैं कि रांची विश्वविद्यालय को झारखंड के B.Ed कॉलेजों में नामांकन के लिए काउंसलिंग की जिम्मेदारी दी गई है। और क्या लिखा है कि डीएसडब्ल्यू, डीएसडब्ल्यू डॉक्टर राजकुमार शर्मा ने बताया कि रांची विश्वविद्यालय के आर्यभट्ट सभागार जो हॉल है, आर्यभट्ट नाम है, तो वहाँ पर आप लोग को जाना है। 5 दिसंबर से 15 दिसंबर के बीच में पहुँचना है और सुबह 10:30 से शाम 5:30 तक आप लोग को काउंसलिंग के लिए जाना है। तो कोशिश करें सब लोग कि ज़रूर आएँ, ठीक है। और यदि किसी दूसरे डेट में आप बिजी हैं, लेकिन कोशिश करना है कि 5 तारीख से स्टार्ट है तो 5 को ज़रूर पहुंचना है, ठीक है, 5 को पहुंचना है। वैसे सीएमएल रैंक भी हो सकता है कि दिया जाएगा कि कितना से कितना को आना है, तो वो उसके लिए डिटेल फिर आगे जो भी होगा मैं बताते ही रहूँगा आप लोगों के साथ, ठीक है। जब तक सबका एडमिशन ना हो जाए तब तक हमेशा जुड़े ही रहेंगे, ठीक है, गाइड करते रहेंगे। और हो सकता है तो मैं भी आप लोगों से के साथ रहूँगा वहाँ पर, ठीक है, आप लोगों का हेल्प भी करूँगा, सजेशन भी दूंगा, मैं भी रहूँगा, ठीक है, काउंसलिंग में, और आप लोग को हेल्प भी करूँगा, मिलूँगा भी आप लोगों से, है ना। तो देखिए 5 दिसंबर से 15 दिसंबर के बीच में काउंसलिंग होगा और आप लोग कोशिश करें कि जो ऑप्शन दिया जाएगा कॉलेज चूज करने का, ठीक है, ऑप्शन आपको मिलेगा फॉर्म फिल करने के बाद, ठीक है, तो उसका अमाउंट पे करने के बाद जो आप लोग को जो ऑप्शन दिया जाएगा कॉलेज, कॉलेज चूज करने का, तो उसमें कोशिश करें कि यदि आपका रैंक बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है तो प्राइवेट कॉलेज भी उसमें रखें। ऐसा ना हो कि गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट के चक्कर में आप रह गए, आपने प्राइवेट का ऑप्शन डाला ही नहीं और बाद में पता चला कि जितना भी सीट है लास्ट तक सब खत्म हो जाते हैं, ठीक है। क्योंकि जिनका रैंक सही नहीं है या फिर जिनका टारगेट ही है कि मुझे प-, भले कहीं से भी हो, या फिर कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जो कि जिनको स्कॉलरशिप मिलता है तो वो प्राइवेट में करे या कहीं से करे उनको तो स्कॉलरशिप मिलेगा ही, ठीक है। इसीलिए कहीं ये गलती ना हो कि आपका रैंक बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है फिर भी आपने प्राइवेट का ऑप्शन डाला ही नहीं, तो रैंक के अकॉर्डिंग आप देखिएगा कि प्राइवेट कॉलेज का भी ऑप्शन आप उसमें चूज जरूर कीजिएगा, ताकि यदि गवर्नमेंट सेमी गवर्नमेंट ना हो तो प्राइवेट भी जरूर हो जाए। तो चलिए इस इन्फॉर्मेशन को एक दूसरे को बता दीजिए और आप लोग रेडी हो जाइए, जितना भी डॉक्यूमेंट है उसके साथ तैयार रहिए, है ना। बहुत जल्द प्रोसेस होगा और मैं वेट करूँगा आप लोगों से, ठीक है, रांची में मिलूंगा मैं, और फिर आगे का जो भी होगा फिर मैं वीडियो बनाऊंगा और आगे का हम लोग जो भी प्लानिंग है करेंगे, ठीक है। ठीक है, फिर thank you, good bye and take care, अपना ख्याल रखिएगा सब लोग, गुड बाय।